बहुत इंपॉर्टेंट है कि ग्रामीण पंचायत प्रशिक्षण संस्थान कहां है? अमरकंटक। और उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात, ये जो आप राइट टू रिकॉल की बात करते हो, राइट टू रिकॉल मतलब हमने यदि किसी जनप्रतिनिधि को निर्वाचित करके भेजा है और हम उसके कार्य से संतुष्ट नहीं हैं तो हम उसे वापस भी बुला सकते हैं, इसी को राइट टू रिकॉल कहते हैं। ठीक, अब ये चीज कहां से शुरू हुई? तो यहीं की पंचायत से शुरू हुई। पूरी जानकारी डिटेल में देखते हैं, देखिएगा। मध्य प्रदेश। नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील श्रोती KVS ACADEMY के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत करता हूं। प्रदेश यात्रा नाम की हमारी श्रृंखला चल रही है। हर एक जिले के जरूरी तथ्यों को हम आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं और उन तथ्यों से संबंधित जो लेक्चर है इसकी पीडीएफ अपने Telegram group के माध्यम से आप तक पहुंचा रहे हैं, जिसकी जानकारी नीचे दी हुई है। उसी क्रम में आज का हमारा जिला है अनूपपुर। मां नर्मदा के उद्गम स्थल से संबंधित जिला अनूपपुर। आइए शुरुआत करते हैं। साथियों, सबसे पहले हम नक्शे में किसी भी जिले को देखने का प्रयास करते हैं। यहां अनूपपुर नजर आ रहा है। तीन से चार बातें हम देखते हैं। पहला, किस राज्य की सीमा को टच कर रहा है? तो अनूपपुर कोई अंतर्वर्ती जिला नहीं है, मतलब किसी ना किसी राज्य की सीमा को टच करता है। किसको टच कर रहा है? छत्तीसगढ़। नंबर सेकंड, पड़ोस में किन जिलों को स्पर्श कर रहा है? तो साथियों, शहडोल, उमरिया, डिंडोरी, तीन ऐसे जिले हैं जिन्हें अनूपपुर की बॉर्डर, अनूपपुर की सीमा टच करती है। तीसरी बात कि अनूपपुर खुद किस संभाग के अंतर्गत आता है? तो साथियों, अनूपपुर शहडोल संभाग के अंतर्गत आता है। तीन प्रश्न बनेंगे, किस संभाग के अंतर्गत आता है, किस जिले की भौगोलिक सीमा को टच करता है, और तीसरा किस राज्य की सीमा को स्पर्श करता है। तीनों बातें यहां क्लियर हैं। आगे बढ़ेंगे। ऐतिहासिकता। दोस्तों, सबसे पहले वाली बात तो ये कि 15 अगस्त 2003, ये दिनांक आपको बिल्कुल याद कर लेनी है और ये क्रम भी याद करना है 48वां। हुआ ये था कि अनूपपुर शुरू से कोई जिला नहीं था, इसे शहडोल जिले से अलग करके बनाया गया है और शहडोल संभाग का भी ये पार्ट है। ठीक, तो शहडोल से अलग होकर अनूपपुर बना है और जब अनूपपुर बना था तो ये 48वें नंबर का जिला बना था मध्य प्रदेश का। कब बना था? 15 अगस्त 2003। दूसरी बात, अमरकंटक जो अनूपपुर के पास विद्यमान है उसे पवित्र शहर घोषित कर दिया गया है, क्योंकि धार्मिक संदर्भों में जो महत्व रखती हैं नदियां, उनका उद्गम स्थल वहां से होता है। कई धार्मिक तीर्थ स्थल है वहां पर जिनकी आगे हम चर्चा करेंगे। यही वजह है कि अमरकंटक, अनूपपुर के अमरकंटक को पवित्र शहर घोषित कर दिया गया है। दोस्तों, इतिहासकारों के अनुसार यदि मैं बात करूं तो इस अमरकंटक क्षेत्र पर चेदी और कलचुरी जैसे राजवंशों ने शासन किया। चेदी और कलचुरी जैसे राजवंशों ने शासन किया। तो ऐतिहासिकता में जरूरी तथ्य हमने देखे, चाहे उसकी स्थापना के संबंध में हो, चाहे उसका क्रमांक हो, चाहे उसकी तारीख हो, या उसका संबंध किस जिले से था ये हो, और वहां पर क्या विद्यमान है, मतलब अमरकंटक। आगे चर्चा करेंगे। आगे देखते हैं दोस्तों भौगोलिक स्थिति, तो चूंकि मध्य प्रदेश के पूर्व में है तो मध्य प्रदेश के पूर्व में जो पठार विद्यमान है उसे पूर्वी पठार या बघेलखंड का पठार भी कहते हैं। पुराने लेक्चर में मैंने स्पष्ट किया है आपको। पड़ोसी जिला मैं बता चुका हूं शहडोल, उमरिया, डिंडोरी। पड़ोसी राज्य बता चुका हूं छत्तीसगढ़, संभाग बता चुका हूं शहडोल। और फसल होती है यहाँ धान और गेहूं की। धान जैसा मैं बार बार स्पष्ट करता हूं कि मध्य प्रदेश के पूर्वी और दक्षिण पूर्वी अधिकांश जिलों में धान होती है। कारण सिंपल है, लाल मृदा का पाया जाना। आगे देखते हैं दोस्तों, जैसा देखिए मैं स्पष्ट कह रहा था, लाल और पीली मिट्टी यहां पाई जाती है। स्टार्टिंग में मैंने मेंशन किया कि कुछ प्रमुख नदियों का उद्गम स्थल है नर्मदा, सोन, जोहिला, निपान, ऐसी नदियां यहां से निकलती हैं। इसके अलावा परियोजनाएं भी हैं, आगे चर्चा करेंगे। जलप्रपात कपिल धारा, दुग्ध धारा, ये दोनों जलप्रपात नर्मदा के ऊपर हैं अमरकंटक में, आपको पता होना चाहिए, सीधे प्रश्न बनेंगे। जलप्रपात कहाँ है, किस नदी से संबंधित है, तो अमरकंटक में है और नर्मदा से संबंधित है कपिल धारा और दुग्ध धारा। आगे बढ़ते हैं। खनिज दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए मैं अपने हर लेक्चर में क्लियर कहता हूं कि जो तथ्य जरूरी नहीं है, जैसे पिछली स्लाइड में देखिए, ये जो उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन पाए जाते हैं, मैंने जिक्र भी नहीं किया। क्यों? क्योंकि प्रश्न नहीं बनेगा। अनूपपुर के संबंध में यदि प्रश्न बना तो ये वाला तो नहीं बनेगा, क्योंकि ये वहां की प्रसिद्धि नहीं है। ठीक, बट जो प्रश्न बन सकता है उधर मैं बार बार आपका ध्यान आकर्षित करने का प्रयास करता हूं, उस तथ्य को जरूर रेखांकित करता हूं। तो उसी तरह का अगला तथ्य है दोस्तों बॉक्साइट वाला। अमरकंटक से, अमरकंटक से उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले के रेणुकूट एल्यूमिनियम कारखाने को बॉक्साइट भेजा जाता है। इस क्षेत्र में बॉक्साइट होता है अच्छी खासी मात्रा में, और यहीं से वो भेजा जाता है। उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले में एक एल्यूमिनियम कारखाना है, रेणुकूट एल्यूमिनियम कारखाना। तो वहां पर बॉक्साइट कहां से भेजा जाता है? तो मध्य प्रदेश के अनूपपुर के अमरकंटक वाले क्षेत्र से भेजा जाता है। यही कारण है कि अमरकंटक को मध्य प्रदेश का रेणुकूट भी कहते हैं। तो आपको पता होना चाहिए मध्य प्रदेश का रेणुकूट किसे कहते हैं? अमरकंटक को कहते हैं अनूपपुर के। क्यों कहते हैं? क्योंकि रेणुकूट एल्यूमिनियम कारखाने को यहां से बॉक्साइट भेजा जाता है जो कि उत्तर प्रदेश में है। या यह भी आ सकता है कि अमरकंटक को रेणुकूट कहे जाने का संबंध किस चीज से है? तो बॉक्साइट से। बातें क्लियर होंगी, आगे बढ़ते हैं। आर्थिक संदर्भों में यदि बात करूं, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। कागज उद्योग है यहां पर, ओरिएंटल पेपर मिल कहां? अनूपपुर में। कब स्थापित हुई? 1965। और यह महत्वपूर्ण है कि किसने स्थापित की? एक निजी ग्रुप, बिरला ग्रुप, उसने स्थापना की है इसकी।
क्लियर? सीधे प्रश्न आएगा। आगे बढ़ते हैं। ऊर्जा, चूंकि इतनी नदियों का उद्गम स्थल है, इतनी नदियां प्रवाहित हो रही हैं, तो ऊर्जा क्षेत्र होना स्वाभाविक सी बात है। साथियों, अमरकंटक ताप विद्युत केंद्र यहां पर विद्यमान है। स्थापना चचाई सोहागपुर कोयला क्षेत्र में की गई 1965 में। विद्युत उत्पादन क्षमता है 210 मेगावाट और आपूर्ति सोन नदी, मतलब जल की आपूर्ति कौन करती है? सोन नदी, क्योंकि जैसा मैंने अभी स्टार्टिंग में बताया नर्मदा, सोन, जोहिला, ये नदियां निकलती हैं यहां से। देखिए दोस्तों, हर लेक्चर में स्पष्ट करता हूं इस बात को भी कि कोई भी परियोजना से संबंधित यदि प्रश्न आता है तो पहला प्रश्न बनता है कि किस नदी पर है, दूसरा बनता है कि किन राज्यों की साझेदारी से है, तीसरा बनता है किस जगह पर है, और चौथा बनता है कि वहां की उत्पादन क्षमता कितनी है। तो ये सारे तथ्य यहां पर समाहित किए गए हैं, जरूरी है देखना अच्छे से, एग्जाम में आ सकता है। क्या बोला मैंने? चचाई सोहागपुर कोयला क्षेत्र में विद्यमान है, 1965 में स्थापित हुआ, 210 मेगावाट क्षमता है, सोन नदी से जल की आपूर्ति होती है। इसके अलावा एक निजी इकाई भी विद्यमान है यहां पर, मोजर बेयर ताप विद्युत केंद्र, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और एक तहसील है अनूपपुर के पास जतहरी, जतहरी में ये निजी इकाई विद्यमान है जिसका नाम है मोजर बेयर ताप विद्युत केंद्र। आगे देखते हैं, जो कि निजी क्षेत्र का है, पता होना चाहिए आपको। अच्छा, अब निजी क्षेत्र की दो चीजें देख ली हमने, एक तो बिरला देख लिया जिन्होंने ओरिएंटल पेपर, पेपर मिल स्थापित की, और दूसरा ये देख लिया जिन्होंने ताप विद्युत केंद्र स्थापित किया। आगे देखते हैं शिक्षा। साथियों, एशिया का पहला राष्ट्रीय जनजाति विश्वविद्यालय अनूपपुर में ही स्थापित किया गया 2008 में, और किस नाम से? इंदिरा गांधी जनजाति विश्वविद्यालय के नाम से। सीधे प्रश्न बनेगा, ईयर भी इंपॉर्टेंट है और किसके नाम से जाना जाता है ये भी इंपॉर्टेंट है। तीनों बातें जरूरी है। आगे बढ़ते हैं। पर्यटन, स्टार्टिंग से मैं कह रहा हूं, पर्यटन में अमरकंटक ही है सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण। बहुत सारे तथ्य मैं आपके लिए लेके आया हूं अमरकंटक से संबंधित, बट तथ्यों में आ, हर चीज कोई समझने की नहीं है, तो मैं बार-बार स्पष्ट कर रहा हूं कि इन सारे तथ्यों को प्राप्त करने के लिए आप टेलीग्राम से पीडीएफ डाउनलोड कीजिए इस लेक्चर से संबंधित, जिसकी जानकारी नीचे दी हुई है। अमरकंटक क्या तात्पर्य होता है? देवताओं का शरीर। अमरकंटक शब्द का तात्पर्य क्या है? देवताओं का शरीर। इसे पर्यटकों का तीर्थराज भी कहा जाता है। ऐसे ना प्रश्न सीधे बनते हैं कि भाई देवताओं का शरीर या पर्यटकों का तीर्थराज किसे कहते हैं, तो सीधे आपको टिक लगाना है। कंफ्यूजन हो सकता है, दूसरे पर्यटन स्थल दे दें आपको, इसलिए इनको ध्यान से देखना। दूसरा, यहां से नर्मदा, सोन, जोहिला ये नदी निकल रही है। पुराणों में इसे कई नाम दिए गए। दोस्तों नामों पे प्रश्न बन जाते हैं, इसलिए प्लीज ध्यान से देखिएगा। जैसे अमरकंटक को सर्व तीर्थ नायक्रम या तीर्थराज भी कहा जाता है, मतलब तीर्थों में श्रेष्ठ, सारे तीर्थ स्थलों में सर्वश्रेष्ठ। आगे देखते हैं, अब देखिए इंपॉर्टेंट, जो नर्मदा नदी का उद्गम हो रहा है वो सूर्य कुंड से होता है, जो सोन नदी का उद्गम हो रहा है वो सोन कुंड से होता है, और जो कर्ण मठ है उसका निर्माण कलचुरी नरेश कर्णदेव ने करवाया था। सोन नदी का उद्गम, सोन नदी का उद्गम सनसेट पॉइंट जो है वो आकर्षण का केंद्र है। तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, आ सकता है कि भाई नर, नर्मदा नदी, नर्मदा नदी का उद्गम जो हो रहा है वो किस कुंड से हो रहा है, तो सूर्य कुंड से हो रहा है। महाकवि कालिदास की बात कर लें, महाकवि कालिदास ने अपनी कविताओं में अमरकंटक को तीर्थ रत्न कहा। तो वही सर्वतीर्थ नायक्रम, तीर्थराज, तीर्थ रत्न, इस तरह का कुछ भी आए अमरकंटक टिक लगा देना। कई सारे प्राचीन मंदिर, अब ये भी इंपॉर्टेंट है। देखिए प्रश्न आ जाता है सीधे, आजकल प्रश्न केवल ये नहीं बन रहा है कि किसने मंदिर का निर्माण कराया, ये भी बन जाता है कि किस सदी में कराया, किस समय में कराया। दोस्तों 10वीं शताब्दी से संबंधित मंदिर हैं, ये पता होना चाहिए आपको। और किसने कराया, कलचुरी वंश के राजाओं ने कराया। दो बातें आपको क्लियर होना चाहिए। यहां के सारे मंदिर, बाकी कई पर्यटक स्थल हैं भाई, कपिल मुनि, मार्कंडेय ऋषि के आश्रम है, कबीर चबूतरा है जहां कबीर ध्यान लगाया करते थे, सूर्यकुंड, केशव नारायण मंदिर, पांच मठा मंदिर, कपिल धारा, दुग्ध धारा, ये जलप्रपात है नर्मदा पे मैंने बताया था, सोनमुड़ा, भृगु कमंडल, नर्मदा कुंड, कबीर चौरा, माई की कुटिया, पुष्कर बांध, ये सब इंपॉर्टेंट है। नवग्रह, आदिनाथ का मंदिर, सूर्यकुंड, अभी चर्चा हुई थी जहां से नर्मदा का उद्गम हो रहा है। तो ये सारे तथ्य बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आपको पीडीएफ में प्राप्त हो जाएंगे। आगे बढ़ते हैं। निर्माण मैं बार बार कह रहा हूं कलचुरी राजाओं ने करवाया था। यहां मेला लगता है, ऑब्वियसली नर्मदा का उद्गम है तो नर्मदा उत्सव, शबरी कुंभ उत्सव, ये मेले यहां लगते हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है शबरी कुंभ उत्सव और नर्मदा महोत्सव। आगे बढ़ते हैं साथियों, राजनीति। अब विधानसभा सीट की बात करूं तो पुष्पराजगढ़, अनूपपुर, कोतमा, ये यहां की विधानसभा सीट है और यहीं से बिसाहू लाल सिंह, जी हां इंपॉर्टेंट नाम है, मध्य प्रदेश सरकार में कैबिनेट मंत्री हैं, खाद्य मंत्री। लोकसभा सीट ये शहडोल के अंतर्गत आती है इसकी, मतलब शहडोल लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत ये क्षेत्र आता है। कार्यालय की बात करें तो ग्रामीण पंचायत प्रशिक्षण संस्थान है यहां पर, बहुत इंपॉर्टेंट बात हो गई भैया, बहुत इंपॉर्टेंट है कि ग्रामीण पंचायत प्रशिक्षण संस्थान कहां है, अमरकंटक। और उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात, ये जो आप राइट टू रिकॉल की बात करते हो, राइट टू रिकॉल मतलब हमने यदि किसी जनप्रतिनिधि को निर्वाचित करके भेजा है और हम उसके कार्य से संतुष्ट नहीं हैं तो हम उसे वापस भी बुला सकते हैं, इसी को राइट टू रिकॉल कहते हैं। ठीक, अब ये चीज कहां से शुरू हुई, तो यहीं की पंचायत से शुरू हुई। पूरी जानकारी डिटेल में देखते हैं, देखिएगा। मध्य प्रदेश में पंचायतों में पहले तो यह पता होना चाहिए कहां शुरू हुआ, लोकसभा, विधानसभा, पंचायत, तो पंचायतों में हुआ। मध्य प्रदेश में पंचायतों में जनता को राइट टू रिकॉल मतलब वापस बुलाने का अधिकार दिया गया है। ओके, जिसके तहत सरपंच निर्वाचित होने के दो वर्ष के पश्चात, याद रखिएगा, जैसे आपने किसी सरपंच को निर्वाचित कर दिया, उसके टेन्योर के कम से कम दो साल हो जाने चाहिए, कम से कम दो साल हो जाने चाहिए। ऐसे नहीं कि आज निर्वाचित करके भेजा और दो महीने बाद बुला लिया, नहीं, दो साल कम से कम हो गए और फिर आपको लगा कि ये सही से काम नहीं कर रहा है या अपने कर्तव्य पथ से विमुख हो गया है, तो आप दो बटे तीन बहुमत से उसके खिलाफ प्रस्ताव पारित कर सकते हो और उसे वापस बुला सकते हो। ठीक, आगे देखिए, इधर एक शर्त और है और वो शर्त ये है, इसमें मेंशन नहीं है कि टेन्योर जो है वो कम से कम छह महीने का बचा हो, मतलब छह महीने से ज्यादा का बचा हो उसका, तभी आप बुला सकते हो। मतलब कम से कम दो साल का हो गया हो और छह महीने से ज्यादा का उसका टेन्योर बचा हो, पता चला दो तीन महीने का टेन्योर बचा है उसका, अगले चुनाव आने ही वाले हैं और आप फिर राइट टू रिकॉल कर रहे हो, तो क्या मतलब। ठीक, तो देखते हैं आगे की बात कि इसका प्रथम प्रयोग शहडोल जिले की अनूपपुर नगर पंचायत में देखने को मिला, क्योंकि आप जानते हैं कि भाई पहले अनूपपुर शहडोल के अंतर्गत ही आता था, तो उस समय शहडोल जिला माना जाता था और अनूपपुर उसकी एक पंचायत थी, वहां पर इसे लागू किया गया था। अध्यक्ष पल्लविका पटेल को 2001 में जनता द्वारा हटाया गया था। ठीक, इस तरह इस अधिकार का प्रयोग करने वाला madhya pradesh पहला राज्य बन गया और ये पहला क्षेत्र बन गया। दोस्तों सीधे प्रश्न बनेगा कि भारत में या madhya pradesh में राइट टू रिकॉल का सर्वप्रथम प्रयोग कब हुआ? 2001 में हुआ। कहां हुआ? शहडोल जिला था उस समय 2001 में, तो अनूपपुर उसके अंतर्गत एक पंचायत थी, वहां की पल्लविका पटेल को वापस बुला लिया गया था। ये बेसिक तथ्य हैं, आपको याद रखने हैं। और जो अन्य जानकारी मैंने दी कि कम से कम दो वर्ष का टेन्योर उसका हो जाना चाहिए, तब आप ये कर सकते हो, और कम से कम छह महीने का कार्यकाल उसका बचाओ। ऐसा नहीं कि दो महीने का कार्यकाल बचा और फिर भी बुला लिया, ऐसा नहीं हो सकता। दो साल का हो चुका हो कार्यकाल और कम से कम छह महीने का बचा हो, ये शर्त है उसकी, आपको ध्यान रखना है। दोस्तों इसके अलावा वन विद्यालय, आप जानते हैं वन विद्यालय शिवपुरी, सिवनी और बैतूल, इन तीन जगहों के अलावा अमरकंटक में भी है, आपको पता होना चाहिए। madhya pradesh में चार जगह पर है। जनांकिकी साथियों, साक्षरता आपको मैं हर लेक्चर में स्पष्ट करता हूं कि भाई सात वर्ष से अधिक की उम्र के वे लोग जो लिखना पढ़ना जानते हैं साक्षर कहलाते हैं। यहां पर साक्षरता का प्रतिशत है 67.88। लिंगानुपात आप जानते हैं प्रति 1000 पर, मतलब प्रति 1000 पुरुष पर कितनी महिलाएं हैं उसे लिंग अनुपात कहते हैं। मतलब यहां है 976, प्रति 1000 पुरुष पर 976 महिलाएं हैं। सेम शिशु लिंग अनुपात, शिशु का क्या मतलब होता है? जिनकी उम्र 6 वर्ष से कम हो उन बच्चों को शिशु कहते हैं। तो 1000 लड़कों पे कितनी लड़कियां हैं इस उम्र की, उसे शिशु लिंग अनुपात कहते हैं। वो कितना है? 950। घनत्व, 200 है यहां पर। घनत्व मतलब प्रति वर्ग किलोमीटर कितने लोग हैं, तो 200 लोग हैं। साथियों अब इंपॉर्टेंट तथ्य क्या है, एग्जाम में आ सकता है। सबसे कम जनसंख्या वृद्धि दर यदि कहीं की है तो वो अनूपपुर की है। सबसे कम जनसंख्या वृद्धि दर मतलब सबसे कम स्पीड में यहां की जनसंख्या बढ़ रही है। और दूसरा एक और तथ्य, न्यूनतम शहरी जनसंख्या वृद्धि दर, शहरी जनसंख्या में वृद्धि भी सबसे न्यूनतम हो रही है यहां पर। ठीक, ये तथ्य बहुत ज्यादा जरूरी है। एक जिला एक उत्पाद की चर्चा हम हर लेक्चर में कर रहे हैं कि सरकार द्वारा किसी क्षेत्र, किसी जिले से संबंधित किसी खास उत्पाद को अंतर्राष्ट्रीय पहचान दिलवाने के क्रम में उस उत्पाद को उस जिले की श्रेणी में शामिल किया जा रहा है। तो अनूपपुर का वह कौन सा उत्पाद है जो एक जिला एक उत्पाद की श्रेणी में शामिल है अनूपपुर की तरफ से, उसका नाम है कोदो कुटकी। दोस्तों ये एक ऐसा उत्पाद है जो अकेले अनूपपुर के नाम से चिन्हित नहीं किया गया है, कई और भी जिले हैं, पिछले लेक्चर्स में भी मैं क्लियर कर चुका हूं, कई और भी जिले हैं जहां से एक जिला एक उत्पाद की सूची में कोदो कुटकी को शामिल किया गया है। तो कंफ्यूज मत होना कि सर ने तो एक से ज्यादा जगह इस चीज का मेंशन किया है। जी हां, एक से ज्यादा जिलों के लिए इसको पहचान दी गई है। क्या होता है कोदो कुटकी? एक प्रकार का मोटा अनाज, आपको पता होना चाहिए। तो बहुत बहुत धन्यवाद साथियों, आशा करता हूं मेरा यह प्रयास आपको पसंद आएगा। एक बार फिर मेंशन करूं, इस लेक्चर की पीडीएफ प्राप्त करने के लिए हमारे Telegram group को ज्वाइन करें, जिसकी जानकारी नीचे दी हुई है। धन्यवाद।